हाँ जी, एक और न्यू रेसिपी mushroom की। आपने तेल गरम करना है, दो चम्मच Mustard oil लिए मैंने, उसमें जीरा डाला एक चम्मच और दो प्याज को भी चॉपर में चॉप करके डाल के इसके अंदर आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है, भून लेना है। फिर उसके बाद एक चम्मच चॉप किया हुआ Ginger garlic भी इसके अंदर डाल के अच्छे से भून लें। भूनने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद आपने इसके अंदर सूखे मसाले डालने हैं, एक चम्मच लाल मिर्च, सूखा धनिया, नमक। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर फ्रेश मटर डाल लेने हैं। फ्रेश मटर डालने के बाद इसको मिक्स कर लीजिए, फिर इसको कवर करके रख दीजिए पाँच मिनट के लिए ताकि अच्छे से मटर पक जाए। फिर उसके बाद दूसरी साइड आप मश mushroom का एक पैकेट लीजिए, उसको mushroom को छोटे छोटा फाइनली चॉप कर लीजिए। बहुत छोटे छोटे टुकड़े करने हैं ताकि पता ना चले ये mushroom और matar ki sabji है। और इसके बाद आपने ढक्कन खोलने के बाद इसमें mushroom को ऐड कर देना है। फिर आपने ऐड करने के बाद पाँच मिनट के लिए इसको फिर कवर करके रख दीजिए। फिर ये दोनों चीज़ें अच्छे से पक जाएंगी, mushroom भी और मटर भी। फिर उसके बाद आपने एक चम्मच cream masala डालना है। cream मसाले की भी मैं एक बारी आपसे रेसिपी शेयर कर दूंगी, इसके अंदर कौन-कौन से ingredients डलते हैं वो आपको अलग से एक उसका भी मैं वीडियो बना के आपको शेयर करूँगी। थोड़ा सा हरी मिर्ची भी लंबी काट लीजिए और तीन चार चम्मच Fresh cream या malai है तो वो एंड में आपने डालना है। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसको बॉल में पलटिए, सर्व करिए और ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल दीजिए Garnish करके।